हालो फ्रेंड्स मैं आपका दोस्ट चंदन सिंग फिर से आज एक वा नई वीडियो के साथ आपके अपने फेविट चैनल CES टेक्निकल पे दोस्तों जैसा कि आप लोग पता है कि केंद्रे विद्याले से रिलेटिट कोई भी नया अपडेट या कोई भी नॉटिफिकेशन आता है तो मैं तुरंत उसके ओपर वीडियो बना करके आप लोगों से शेयर करता हूँ चाहे हो किसी नियूस पेपर में आए चाहे हो किंद्रे विद्याले संगठन की वेबसाइट पर आए या किसी किंद्रे विद्याले स्कूल की वेबसाइट पर आए मैं इसको उपर तुरंत वीडियो बना करके आप सबसे share करता हूँ चाहें चोटी नीवजों चाहें बड़ी नीवजों केंद्रे विद्याले से related तुरंत मैं आप सभी से share करता हूँ तो जैसा कि मैंने आपनों कल बताया था कि केंद्रे विद्याले संगठा ने date sheet आउट कर दिया है कि किस तरीकों कौन से list आउट होगी तो दोस्तों अभी थोड़ी देर पहले मैं e-news paper पढ़ रहा था तो मैंने देखा कि केंद्रे विद्याले से related news आ रहा था था news paper में तो सोचा क्यों ना आप लोग एक साथ share करूं इसके साथ साथ एक और बात बता दू आप सभी को कि जो केंद्रे विद्याले संगठा ने class first के lottery list को ले करके जो date sheet आउट किया है उसको अभी भी ले करके बहुत सारे parents के मन में doubt से हैं ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी बहुत सारे parents ऐसे हैं जो मुझे comment box में comment करके सवाल पूछ रहे हैं केंद्रे विद्याले में class first की lottery list को ले करके तो चलिए मैं सबसे पहले आपको इस news को दिखाता हूँ कि इस news में क्या-क्या लिखा है सायद ये वीडियो देखने के बाद बहुत सारे parents के जो doubts हैं वो सारे clear हो जाएंगे तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ क्या-क्या लिखा है इसके अंदर तो देखिए यहाँ सबसे उपर लिखा हुआ है KBS दाकिला 2021 केंद्रे विद्याले ने जारी किया नया schedule इस तारिक से शुरू होगी परिवस परिक्रिया देखिया है सार लिखा हुए केंद्रे विद्याले में प्रतम कक्षा में परवेश के लिए लौटरी परिक्रिया 23 जुन 2021 यानि बुधवार को होगी आगे देखते हैं नीचे लिखा हुआ है विस्तार केंद्रे विद्याले संगठन यानि KBS ने अपनी अधिकारिक वेबसाइट पर पहली कक्षा में परवेश के लिए लौटरी की तीथी का संसोधित schedule जारी किया है बता दे की करोना महामारी की वज़े से मार्च महीने में होने वाली परवेश परिक्रिया को कुछ समय के लिए स्थागित कर दिया गया था किन्तु अब KBS ने इसे फिर से सुचारू करने का निर्णे लिया है यहाँ देखिया लिखा हुए 23 जून को जारी होगी पहली सुची अधिकारिक वेक्साइड पर जारी संसोधि सेड्यूल के मुताबिक केंद्रे विद्याले में प्रथम कक्षाय में प्रवेश के लिए लोटे परक्रिया 23 जून 2021 यानि बुद्वार को निधारित की गई है सभी परणेग्रेत विदार्थियों की पहली सुची 23 जून 2021 को जारी की जाएगी वहें दूसरी वे तीसरी सुची करमसा 30 जून वे 5 जुलाई को जारी होगी तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्लियर हो गया कि जो पहले लिष्ट आउट होगी वो 23 जून 2021 को होगी और जो दूसरी लिष्ट आउट होगी वो होगी 30 जून 2021 को और जो तीसरी लिष्ट आउट होगी वो होगी 5 जुलाई 2021 को चलिए आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है कि जो ग्यारवी में एडमिशन की जो आखरी डेट है वो 31 अगस निर्धारित किया गया है मतब 31 अगस के बाद आप एडमिशन नहीं ले सकते ग्यारवी क्लास में उसके बाद यहाँ पर और भी लिखाव है कि 10 वी का रिजल्ट घोसीत होने के बाद 20 दिन के बाद एडमिशन के परकिरिया सुरू होगी केंद्रे विध्याले के लिए एडमिशन के परकिरिया है 10 दिन बाद ही सुरू कर दी जाएगी तो दोस्तों देखी यहाँ पे लिखावाई यह है संसोधित सेडियोल तो जैसा कि मैंने आप लोगों को अपने पिछले विडियो में यह लिष्ट मैंने आपको दिखाया था जो केंद्रे विध्याले संगठन ने जो जारी किया था यह नोटिपिकेशन जो जारी किया था मैंने आप सभी को दिखाया था इसके मैंने एक-एक points को भी आपको पढ़के दिखाया था So I hope कि आपके सारे doubts clear हो गए होंगे जो class first में lottery list को लेकर है कि कौन सी date को कौन सी list out होगी ये सब आपका clear हो गया होगा अगर फिर भी कोई doubt रहा गया हो तो आप मुझे comment box में comment करके पूछ सकते हैं मैं वहां आपको reply कर दूँगा तो दोस्तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो helpful लगी हो तो इसको like करें share करें जदस जदस लोगों को पास पहुचाएं ताकि अगर किसी के मन में अभी भी कोई doubt रह गया हो class first में lottery list के schedule को लेकर के जो list out होना है तो उनके doubts clear हो सकें तो दोस्तो अगर आप मेरे channel पे नए हैं तो channel को subscribe कर लें और नए नए वीडियो देखने के लिए केंद्रिय विद्याले से related और साथी साथ जो class first का lottery list आउट होना है उसको लेकर के नए नए updates के लिए और class first में क्या क्या documents लगने या और कोई queries हो उसको जानने के लिए आप मेरे channel को subscribe कर लें और bell icon को press कर लें नए नए notification पाने के लिए तब तक के लिए thank you, bye bye, जैहिन